हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Education maker में। तो आज का हमारा टॉपिक है जापान से रिलेटेड। ये इसका पार्ट टू है, पार्ट वन अपलोड किया जा चुका है। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो अभी जाकर पार्ट वन को देखें। साथ ही अगर आपने यूरोपियन कंट्री को नहीं देखा है तो यूरोपियन कंट्री के भी जाके सभी वीडियो को देखें। पूरे यूरोपियन कंट्री को हमारे इस चैनल पर कवर किया गया है एमसीक्यूज बनाकर, ठीक है। सभी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बनाए गए हैं, तो आप उन वीडियो को जाकर ज़रूर देखें। साथ ही मिडल ईस्ट के भी वीडियो को जाकर देखें। मिडल ईस्ट कंट्री पर भी जीके बनाए गए, जिसमें आपको सऊदी अरेबिया, अफगानिस्तान, ईरान, ये सभी कंट्रीज़ को कवर किया गया, तो आप उन सभी वीडियो को जाकर ज़रूर देखें। तो आज का हमारा टॉपिक है जापान से रिलेटेड। तो पहला क्वेश्चन है हमारा total number of island in Japan. तो island total number of island Japan में six eight five to, छः हज़ार आठ सौ बावन total island. Option number six का राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा two number, the Tokyo city is located on which island. Tokyo city किस आइलैंड के किनारे लोकेटेड है? तो वो आपको होन्शू आइलैंड के किनारे लोकेटेड है। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा होन्शू, ठीक है। और होन्शू जो है आपको लार्जेस्ट आइलैंड है जापान का, इस बात को भी आप ध्यान में रखें। Honshu is the largest island of Japan. Next question है हमारा three number, when did the isolation of Japan end. जो आइसोलेशन था जापान का वो कब खत्म हुआ? तो वो अठारह सौ तिरपन में हुआ। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा एटीन फिफ्टीन थ्री। जो जापान टोटल आइसोलेट, आपको ये भी पूछ सकता है कब तक, कब से कब तक रहा, तो sixty thirty nine to eighteen fifteen three तक जापान आइसोलेट रहा, ठीक है। जापान इतना तक आइसोलेट रहा, ये भी ध्यान रखिए। एटीन फिफ्टी थ्री को आइसोलेशन एंड हो गया जापान का, ठीक है। तो एंड कैसे होता है जापान का आइसोलेशन? जो मैथ्यू पेरी हैं यूएस के, यूएस से बिलोंग करते हैं मैथ्यू पेरी, उन्होंने ही फोर्स किया था ओपन करने के लिए जापान को अमेरिका के ट्रेड के लिए, ठीक है, एक, एक ट्रीटीज़ के सीरीज़ में। तो मैथ्यू पेरी के द्वारा फोर्स करने के बाद ही जापान का आइसोलेशन एंड हो पाया था। तो इसका आपको पता हो गया, ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा 1853 को जापान का आइसोलेशन एंड हो गया, जो कि 1639 से जापान आइसोलेट था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा four number, which emperor move the capital of Japan from Kyoto to Tokyo. तो किस एम्पेरर ने मूव किया जापान का कैपिटल को क्योटो से टोक्यो में? तो वो आपको एम्पेरर मेजी ने मूव किया। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा emperor Meiji. Next question हमारा five number question, which nuclear power plant was severely damaged by 2011 earthquake. तो 2011 में जो अर्थक्वेक आया था जापान में, तो उसमें किस कौन सा न्यूक्लियर पावर प्लांट को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था? वो तो वो आपका था फुकुशिमा डाइची। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर Fukushima one nuclear power plant, जिसे जिसे फुल फॉर्म, जिसका पूरा नाम है आपको Fukushima D A double I C H I, Fukushima Daiichi, जो कि इसका पूरा नाम हो गया। तो यही न्यूक्लियर पावर प्लांट को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था, डैमेज हुआ था 2011 के अर्थक्वेक में।
Next question हमारा six number question, the member of the house of councillors are elected for four. जो हाउस ऑफ काउंसिलर क्या है, तो हाउस ऑफ काउंसिलर आपको अपर हाउस है, अपर हाउस है जापान का, house of councillor upper house है, जैसे कि प्रीवियस वीडियो में आपको इन सभी बातों के बारे में बताया गया है। तो अपर हाउस को है हाउस ऑफ काउंसिलर जापान का, तो अपर हाउस के कितने member, the member of the house of councillors are elected for, कितने साल के लिए इलेक्ट होते हैं अपर हाउस के मेंबर या फिर हाउस ऑफ काउंसिलर के मेंबर, तो वो आपको टोटल सिक्स ईयर्स के लिए होते हैं। ऑप्शन नंबर सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा six years. Seventh number question हमारा, total number of members in the house of representatives. House of representatives आपको लोअर हाउस हो गया, तो टोटल कितने मेंबर है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के, तो 465 मेंबर टोटल है। यहाँ पे 75 बाय मिस्टेक टाइप हो गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा 465 टोटल मेंबर है लोअर हाउस के, या फिर आप इसे हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव भी कह सकते हैं जापान का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा eight number, which one was the first country where Japan send its military since the end of World War Two. End of World War Two के समाप्ति के समय किस कंट्री पे जापान ने पहली बार मिलिट्री भेजा था, उसने जापान ने इराक पे भेजा था। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा Iraq. Japan send its military to Iraq since the end of World War Two. Next question हमारा nine number, who was the first Japanese man to travel to space. तो कौन सा जापानीज मैन है जो कि पहली बार ट्रैवल किया स्पेस में, तो वो थे आपको Toyohiro Akiyama. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा टोयोहिरो अकियामा, जो कि एक टीवी जर्नलिस्ट थे। ये जो ट्रैवल स्पेस में उन्होंने जो स्पेस में ट्रैवल किया उसके बाद ये काफ़ी लाइमलाइट में काफ़ी ये पॉपुलर हुए टोयोहिरो अकियामा, जो कि पहला जापानीज नेशनलिटी के पर्सन बन गए स्पेस में ट्रैवल करने वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा tenth number, who was the first Japanese man to walk in space. तो वो आपको है Takao Doi. Takao Doi was the first Japanese man to walk in space. Option number इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा eleven number, when bullet train was first started in Japan. जो बुलेट ट्रेन है जापान में वो कब स्टार्ट हुआ था, 1964 में हुआ था। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अगर एक्यूरेट डेट जानना है आपको तो एक अक्टूबर एक अक्टूबर 1964 को ये स्टार्ट हुआ था बुलेट ट्रेन जापान में। एक्यूरेट डेट इसका ये हो गया one October 1964। Next question हमारा twelve number question, in which year Tokyo will host the Olympic for second time. जैसे कि आपको पता होगा टोक्यो ने सबसे पहली बार ओलंपिक 1964 में होस्ट किया था, ठीक है। फर्स्ट ओलंपिक जो होस्ट किया था टोक्यो ने, जापान ने, वो 1964 में होस्ट किया था। सेकंड टाइम होस्ट होने वाला था आपको 2020 में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 2020, जो कि कोरोना वायरस पेंडेमिक की वजह से ये कैंसिल होकर 2001, 2021 में शिफ्ट हो गया है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो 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 टोक्यो का जो ओलंपिक होस्ट करना था वो 2020 में होने वाला था, बट वो कोरोना वायरस की वजह से 2021 में होगा। इस बात को भी ध्यान रखिए, करंट अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी एक क्वेश्चन बन गया आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी नंबर। हाँ, साथ ही हमारे चैनल पर कोरोना वायरस से रिलेटेड ओनली फॉर सिर्फ कोरोना वायरस से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यू कराए गए हैं, जो कि आपका Jnu Entrance Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साथ ही अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के भी पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप उस वीडियो को भी जाकर ज़रूर देखें। क्वेश्चन नंबर है हमारा thirty number, the University of Tokyo was established in the year. जो यूनिवर्सिटी है टोक्यो का वो कब स्टेबल किया गया, तो वो आपको 1877 में किया गया। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा 1877। अगर एक्यूरेट डेट जानना चाहे तो आप बारह अप्रैल बारह अप्रैल 1877 को स्टेबल किया गया University of Tokyo. Option number C इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा forty number, which one is the oldest university of Japan? Oldest university Japan का है Keio University, K E I O University. Keio University was the oldest university of Japan. Option number बीस का राइट आंसर हो जाएगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fifteen number question, which one is the highest mountain in Japan? Highest mountain कौन सा है जापान का? तो आपको जापान का हाईएस्ट माउंटेन है Mount Fuji was the highest mountain of Japan. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसका टोटल लेंथ देखा जाए तो 3776 मीटर है। इसे फीट में डिफाइन किया जाए तो 12389 फीट, बारह हज़ार twelve thousand three hundred and eighty nine feet, जो कि इसका टोटल ऊंचाई हो गया आपको माउंट फूजी का। और माउंट फूजी एग्जामिनर ये भी पूछ सकता है where is Mount Fuji located, तो माउंट फूजी आपको लोकेट है north near the Pacific coast of central Honshu. Central Honshu के पैसिफिक कोस्ट के पास में लोकेटेड है आपको माउंट फूजी, या फिर आप ये भी कह सकते हैं just south west of Tokyo, Tokyo के साउथ वेस्ट में लोकेटेड है माउंट फूजी, ठीक है, टोक्यो के साउथ वेस्ट में माउंट फूजी लोकेटेड है। इस बात को भी आप ध्यान रखें कि माउंट फूजी कहाँ पे लोकेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा sixteen number question, which one is the national animal of Japan? तो जापान का नेशनल एनिमल तो वैसे तो कोई नहीं है, बट अगर एनिमल में देखा जाए कोई कोई एक टाइप का फिश है। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा koi is the national animal of Japan, कोई एक टाइप का फिश है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवेंटी नंबर। इस क्वेश्चन में मुझे थोड़ा कुछ डाउट है, इसका आंसर क्या होगा, तो आप एक बार जरूर गूगल चेक कर लें और चेक करने के बाद कमेंट सेक्शन में आंसर कमेंट करके हमें बता दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा seventy number, who was the founder and the first shogun of the Kamakura shogunate of Japan?
तो पहले कौन से शासक थे, राजा थे कामाकुरा शोगुनेट के जापान के? तो कौन कौन थे, फाउंडर थे और साथ ही फर्स्ट उन्होंने रूल किया, तो वो आपके थे मीनामोटो नो योरिटोमो। योरिटोमो जो थे वो थे, आपको फाउंडर थे, शोगुन शो, फर्स्ट शोगुन थे और कामाकुरा शोगुनेट के फाउंडर थे मीनामोटो योरिटोमो। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा। साथ ही ये शोगुन का कब फाउंड किया गया, कैसे यहाँ के ये शोगुनेट बन गए, कामाकुरा के ये कैसे शोगुनेट बन गए मीनामोटो योरिटोमो। तो आपको ये जाकर उन्होंने रूल किया था। सबसे पहले आप ये जाने इन्होंने कब तक रूल किया था, तो इन्होंने 1192 एक 1192 से लेकर के 1199 तक इन्होंने रूल किया अनटिल हिज डेथ। जब तक ये जिंदा रहे तब तक उन्होंने वहाँ शासन किया कामाकुरा शोगुनेट पे, जो कि जापान में है आपका। और ये विक्ट्री विक्ट्री हुआ था, ठीक है, गेनपी वॉर था। इसके बारे में आप ये जाने, G E N P E I, Genpei war में जीत के बाद, after victory in Genpei war, इन्होंने रूल किया कामाकुरा शोगुनेट पे, ठीक है, मीनामोटो नो योरिटोमो ने। जैसा कि आपको बताया गया कब कब से कब तक रूल किया, तो 1192 से अनटिल हिज डेथ 1199 तक इन्होंने रूल किया कामाकुरा शोगुनेट पे। इस बात को आप ध्यान में रखें, उन्होंने तानाशाही किया वहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 18 नंबर, अगर आपके मन में किसी भी टाइप का क्वेरी है, किसी भी टाइप का डाउट है, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आप अगर चाहते हैं किसी एक खास पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो बनाया तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि जैसा आपका कमेंट होगा उसी टाइप का वीडियो हमारी तरफ से आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो 18 नंबर क्वेश्चन है, which one is the capital city of the Tokugawa Tokugawa shogunate government. जो टोकुगावा शोगुनेट गवर्नमेंट का कैपिटल सिटी कौन सा था? तो ये आपको था ईडो। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, Edo is the capital city of the Tokugawa shogunate government. Option number इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 19 number question, after World War two Japan was occupied by allied power till. World War two के बाद जापान कब तक ऑक्यूपाइड रहा अलाइड पावर के अंदर में, कब तक ऑक्यूपाइड रहा जापान? तो वो वो आपको 1952 तक Japan was occupied by allied power. Option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा 1952। उसके बाद जापान फ्री हुआ इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 20 नंबर, जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है हमारा, the constitution of Japan was enacted on. कितना मई को जो कॉन्स्टिट्यूशन था जापान का वो इनेक्ट इनेक्ट हुआ, तो वो आपको 3 मई 1947 को हुआ। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा, 3 मई 1947 को जो कॉन्स्टिट्यूशन था जापान का वो इनेक्ट हुआ। तो ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो गया। तो कैसा लगा आपको वीडियो, आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में।